Hello everyone, welcome to our class. So we are with the chapter 9, The Making of Regional Cultures. बच्चों, हमने इस चैप्टर में स्टार्ट में पढ़ चुके हैं कि रीजनल कल्चर क्या है, है ना, what is a regional culture और रीजन्स। ठीक है, अलग-अलग एरियाज़ के हमने कल्चर्स देख चुके थे, हम मैं इसके बारे में डिस्कस कर चुकी हूँ। अभी हम देखेंगे कि रीजनल कल्चर के अलावा भी कुछ चीज़ें थी जो कि जानने लायक थी, है ना। तो पढ़ते हैं इसके बारे में, बियॉन्ड रीजनल फ्रंटियर। सो देखिए क्या थी वो चीज़ें। The story of Kathak. Yes, Kathak. Kathak word से आप सभी इंट्रोड्यूस्ड होंगे कि कथक क्या है। Kathak is a form of dance. ठीक है, अ, एक अगर हम क्लासिकल डांस की अगर बात करें तो कथक अपने आप हमारे माइंड में आ जाता है ना। तो कथक का जो ओरिजिन था वो कहाँ से हुआ वो हम इसमें देखेंगे। So if heroic traditions can be found in different regions in different forms, for example the same is true of dance. Yes, अगर हम बात करें कि अगर किसी डांस फॉर्म की बात करें, क्लासिकल डांस फॉर्म की बात करें, है ना, रीजनल, अ, मतलब रीजनल किसी कल्चर से हटकर अगर हम बात करें तो कथक के बारे में बात करना बहुत सही होगा, है ना, कि अलग-अलग रीजन से उठकर ये आया है। अब कथक कहाँ से आया है वो देखिए। One dance form Kathak associated with several parts of North India. Yes, अलग-अलग पार्ट्स में, नॉर्थ इंडिया के अलग-अलग पार्ट्स में जो है ये परफॉर्म किया जाता है। ठीक है, आगे देखिए, the term Kathak is derived from katha. Kathak जो वर्ड है वो निकला कहाँ से है बच्चों? कथा से। कहाँ से निकला है? कथा। अब ये कथा क्या है? जैसे कथा मीन्स कहानी, कहानी कहने वाले। ठीक है, अ, पुराने टाइम की अगर हम बात करें तो जो टेम्पल्स होते हैं वहाँ पे कथा कहने वाले लोगों की अपनी एक अलग ग्रुप होता था, एक अलग कम्युनिटी होती थी उनकी, है ना। तो वो जो कथा कहने वाले थे वो अपनी कहानियों को एज ए डांस फॉर्म जो है प्रेजेंट करते थे और वहीं से निकला है कथा से कथक, है ना। इंटरेस्टिंग। तो देखिए, a word used in Sanskrit and other languages for story, the Kathaks were originally a caste of story tellers in temples of North India. Yes, story tellers होते थे कहाँ पर? नॉर्थ इंडिया में। उनकी एक अलग अपनी एक कास्ट थी, who embellished their performances with gestures and songs. Yes, कई बार आप देखते हो कि जैसे कोई रामलीला वगैरह होती है या फिर राधा कृष्ण के आप डांस देखते हो तो उनके गेस्चर्स इतने प्यारे होते हैं, उनके जो पोजेस होते हैं वो इतने प्यारे होते हैं कि वो उन्हीं से अपना पूरा जो है अपनी पूरी स्टोरी आपको एक्सप्रेस कर देते हैं ना। कुछ कहने की ज़रूरत नहीं होती, आप उनके एक्सप्रेशन से, उनके गेस्चर से ही पूरी स्टोरी बता देते हैं। तो इसी तरीके से जो ये स्टोरी टेलर्स होते थे वो अपने गेस्चर, अपनी परफॉर्मेंसेस से जो है अपनी स्टोरी बताते थे और वही जो डांस फॉर्म थी that was Kathak. ठीक है, आगे देखिए, Kathak began evolving into a distinct mode of dance in the 15th and 16th centuries with the spread of the Bhakti movement. Yes, Bhakti movement के साथ साथ ही किस डांस फॉर्म की स्टार्टिंग हुई भाई? 15th और 16th century में कथक डांस फॉर्म की स्टार्टिंग हो चुकी थी। किस मूवमेंट के साथ में? भक्ति मूवमेंट के साथ में। The legends of Radha Krishna were enacted in folk plays called Ras Leela, which combine folk dance with the basic gestures of the Kathak storytellers. Yes, जो लेजेंड राधा कृष्णा है, इनसे रिलेटेड जो भी फोक प्लेज होते थे, ठीक है, उनको किसके थ्रू, जो राधा कृष्ण के जो प्ले हो वगैरह होते हैं उनको क्या हम कहते हैं, रासलीला कहते हैं, तो उनको भी कथक डांस फॉर्म के थ्रू जो है वो एक्सप्रेस करके बताया जाता था। किसके थ्रू? कथक जो स्टोरी टेलर्स होते थे उनके थ्रू। ठीक है बच्चों, आगे देखिए अंडर द मुगल्स। अब इनको पैट्रोनेज जो वो मिला वो किसके थ्रू मिला, किसने इनको शरण दी कथक डांस फॉर्म को? So Kathak was performed in the court where it acquired its present features and developed into a form of dance with a distinct style. Kathak जो आप अब आज अपनी प्रेजेंट स्टाइल में है, जैसा कि परफॉर्म किया जा रहा है, वो कब से किया जा रहा है? मुगल्स के टाइम से, है ना, मुगल्स के टाइम से जो है वो उन, उनको आज वाली स्टाइल में परफॉर्म किया जा रहा है। Then over the period it developed, और टाइम के साथ में ये डेवलप्ड हुई है। It developed in two traditions और घरानाज। यस, ये घराना वर्ड से आप बहुत अच्छे से इंट्रोड्यूस्ड होंगे। जो कथक जो, अ, प्ले किया जाता है, कथक जो परफॉर्म किया जाता है, वो दो अलग-अलग घरानों में जो है इनका डेवलपमेंट हुआ, like court of Rajasthan Jaipur gharana and Lucknow gharana. Under the patronage of Wajid Ali Shah, the last Nawab of Awadh, it grew into a major art form. और किसके टाइम पे इसमें और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुआ? जो अवध के लास्ट नवाब थे, कौन थे? वाजिद अली शाह। इनके टाइम पे इसमें और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट देखने को मिले। आगे देखिए, by the third quarter of the nineteen century it was firmly entrenched as a dance form not only in these two regions but in the adjoining areas of present day. Yes, और नाइनटीन सेंचुरी के आते आते सिर्फ इन दो घरानों में ही नहीं, बाकी और भी जगह जो है ये डेवलप्ड हुआ, like Punjab, Haryana, Jammu and Kashmir, Bihar and Madhya Pradesh. ठीक है, मतलब कैसे कथक जो है वो उसने डेवलप किया, कैसे उसमें इम्प्रूवमेंट हुआ उसकी डांस फॉर्म में, तो देखिए ये सारी चीज़ें हम देख रहे हैं। Kathak like several other culture practices Was viewed with disfavor by most British administrators in the 19th and 20th century. Yes, अब कथक जो था वो हमारे यहाँ का फेमस था, ओरिजिन ये हमारे यहीं से हुआ इंडिया से, तो भाई ब्रिटिश लोगों को क्यों पसंद आएगा, वो तो अपना वेस्टर्न कल्चर यहाँ छोड़ना चाहते थे, है ना। तो ब्रिटिश लोगों के थ्रू बहुत ज़्यादा इसको डिसलाइक किया गया है ना नाइनटीन्थ और ट्वेंटी सेंचुरी में। Then however it survived and continue to be performed by courtesans and was recognised as one of six classical forms of dance in the country after independence. लेकिन फिर भी वो सर्वाइव कर गया क्योंकि यहाँ के घरानों में यहाँ के जो राजा होते थे उनके कोर्ट्स में इसको परफॉर्म किया जाता था। और आज ये टोटल कितने, one of six, one of six classical forms में ये परफॉर्म किया जाता है। देखिए कौन-कौन सी है, आगे मैं आपको बताऊंगी इसके बारे में। So classical dances, classical dances क्या है पहले वो देखिए आप। क्लासिकल, क्लासिकल जो है उसमें नाम में एक रिस्पेक्ट है ना, एक डांस होता है, एक होता है क्लासिकल डांस, तो उसमें अपने आप ही रिस्पेक्ट झलकती है। तो क्या है ये देखिए, the question of defining any art form as classical is often quite complicated. किसी भी आर्ट को क्लासिकल फॉर्म डिफाइन करना अपने आप में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। It is worth remembering that many dance forms that are classified as folk also share several of the characteristics considered typical of classical forms. Yes, इसका मतलब ये नहीं है, देखो क्लासिकल डांस को रिस्पेक्ट देना इसका मतलब ये नहीं कि जो बाकी अदर जो डांस है लाइक फोक डांस है आपके, उनको आप डिसरिस्पेक्ट करें या फिर उनको थोड़ा कम आके, नहीं ऐसा नहीं है, वो भी अपनी जगह है, लेकिन क्लासिकल की भी अपनी एक जगह है, है ना। So while the use of the term classical may suggest that these forms are superior, this need not always be literally true. Yes, classical जो है हमेशा इसी को हम सुपीरियर माने, ठीक है, और बाकी को हम कम आके, ऐसा जो है सच नहीं है। Other dance forms that are recognise as classical at present are, other dances भी है जिनको आज क्लासिकल बोला जाता है, लाइक कौन कौन से देखिए, भरतनाट्यम, देखो ये आपको अच्छे से नोट कर लेना है और याद भी रखना है। भरतनाट्यम कहाँ कहाँ का फेमस है, Tamil Nadu. And Kathakali is from Kerala, and Odissi is from Orissa, and Kuchipudi ये कहाँ का है बेटा, आंध्र प्रदेश, और मणिपुरी है मणिपुर। ये सारे क्या है, क्लासिकल डांस फॉर्म है जो कि, अ, पर्टिकुलर स्टेट, अ, में परफॉर्म किए जाते हैं, मतलब वहाँ से जो है इनके घराने जो है वो निकले हैं, है ना, ठीक है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि कथकली कहाँ का फेमस है, केरला का, तो इस तरीके से आप बता सकते हो, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट आता है painting for patrons the tradition of miniatures. देखिए अब कथक की बात हो गई है ना, अब बात करते हैं हम पेंटिंग्स की, ठीक है, मिनिएचर्स की क्या है ये। So miniature painting, miniature painting देखो पेंटिंग तो आप सभी जानते हैं, मिनिएचर पेंटिंग क्या है।
कपड़े पर या कागज़ पर जो है वो पेंटिंग की जाती है, बहुत ही बारीक पेंटिंग है ना, that was miniature painting. Miniatures as their very name suggest are small size paintings generally done in water colour on cloth और पेपर। यस, क्लोथ या पेपर पर की जाती थी वाटर कलर से, बहुत ही स्मॉल साइज में, लाइक this आप देख सकते हो इसमें। The earliest miniatures were on palm leaves और वुड। यस, और पुराने टाइम में देखें हम तो ये किस पर की जाती थी, पाम लीव्स या फिर वुड पर। ठीक है, आगे देखिए, so for example Jaina text, Jaina text जो है, the Mughal emperor Akbar, Jahangir and Shah Jahan patronized highly skilled painters who primarily illustrated manuscripts containing historical accounts. Yes, इसको जो है किसने पैट्रोनाइज, किसने इनको शरण दी, किसने मिनिएचर पेंटिंग को बढ़ावा दिया, that was Akbar, Jahangir and Shahjahan. ठीक है, इन्होंने देखो जब हमने चैप्टर फोर पढ़ा था तो हमने देखा था कि जो अकबर, जहांगीर, जा, इनमें सबसे ज़्यादा जहांगीर जो है वो आर्ट को बहुत ज़्यादा बढ़ावा देता था ना, तो ये जो किंग थे, ये जो अ, सम्राट थे, इन्होंने जो है पैट्रोनेज इन आर्ट को दिया। Then decline of the Mughal empire, और जैसे मुगल एम्पायर डिक्लाइन हुआ वैसे देखिए many painters moved out to the courts of the emerging regional states. तो देखो अब जब उनके, अ, कोई उनका मतलब बढ़ावा देने वाला नहीं है, है ना, ठीक है, उनको शरण देने वाला ही नहीं है, तो फिर वो जो पेंटर्स थे वो वहाँ से जाने लगे। Then कहाँ जाने लगे वो, देखिए जो भी रीजनल स्टेट्स थे अलग-अलग, तो वहाँ पर वो लोग वहाँ पे से माइग्रेट करने लगे। Then as a result Mughal artist taste influence the regional courts of the Deccan and the Rajput courts of Rajasthan. और इसी वजह से फिर वो दक्कन और राजपूत कोर्ट्स जो थे राजस्थान की, वहाँ पर माइग्रेट होने लगे। Then at the same time they change and develop their distinctive characteristics. Portraits of rulers and court scenes came to be painted following the Mughal example. Yes, साथ ही वो क्या बनाने लगे, जो रूलर्स थे उनके रिलेटेड सीन्स इस तरीके से देखिए राजा है उसका एक कोट लगा हुआ है, किस तरीके से वो बैठा है अपनी सवारी पर, है ना, तो इस तरह की पेंटिंग्स जो है वो बनाने लगे। Besides themes from mythology and poetry were depicted at centres such as Mewar, Jodhpur, Bundi, Kota and Kishangarh. और माइथोलॉजी से रिलेटेड जो भी स्टोरीज थी ना, वो सब वो अपनी पेंटिंग्स में दिखाने लगे। कहाँ कहाँ की थी भाई ये माइथोलॉजी स्टोरीज? मेवाड़, जोधपुर, बूंदी, कोटा, किशनगढ़। ठीक है, तो इन पौराणिक कथाओं को भी वो अपनी पेंटिंग के थ्रू एक्सप्रेस करने लगे। Then another reason that attracted miniature paintings was the Himalaya foothills around the modern day state of Himachal Pradesh. Yes, और किस चीज़ ने इन मिनिएचर पेंटिंग पेंटर्स को अट्रैक्ट किया? Like Himalaya foothills. Yes, उन्होंने जो कि कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में, इसको भी अपने मिनिएचर पेंटिंग में उन्होंने ऐड किया।
Then आगे देखिए नेक्स्ट जो आता है that is Basohli. अब ये बसोहली क्या है, पेंटिंग है या कुछ और? देखिए by the late seventeen century this region has developed a bold and intense style of miniature painting. Basohli जो है वो एक जगह है, इसने भी मिनिएचर पेंटिंग की एक अलग ही स्टाइल को जो है सामने लाया। The most popular text to be painted है वॉज भानुदत्ताज रास मंजरी। यस, जो मोस्ट पॉपुलर यहाँ की क्या है टेक्स्ट है, पेंटिंग है, that was Bhanudatta की रास मंजरी। ठीक है बच्चों, ये आपको याद रखना है। पेंटिंग आपको देख सकते हो आप, इस तरह की पेंटिंग है, बहुत ही सुंदर पेंटिंग है। आगे देखिए, Nadir Shah's invasion and the conquest of Delhi in 1739 resulted in the migration of Mughal artists to the hills to escape the uncertainties of the plains. Yes, जब नादिर शाह का अटैक हुआ, ठीक है, तो 1739 में, ठीक है, तो उस वक्त मुगल्स के पास में जो भी पेंटर्स थे वो सारे मुगल्स जो आर्टिस्ट थे उनके पास में वो सारे वहाँ से माइग्रेट करने लगे। कहाँ पर? हिल्स पर, पर पहाड़ों की तरफ वो वहाँ से जाने लगे। Then है they found ready patrons which led to the founding of the Kangra school of painting. और वहाँ पहाड़ों पर उनको रेडी पैट्रन्स मिले, उनको शरण देने वाले, है ना। अ, अ, कौन सी पेंटिंग सीखी उन्होंने वहाँ जाके? कांगड़ा स्कूल ऑफ पेंटिंग। ठीक है, कांगड़ा जो है वो एक, अ, कास्ट कह सकते हो आप, उनके थ्रू जो पेंटिंग की गई है ना। Then Kangra artist developed a style which breathed the new spirit into miniature painting. Yes, miniature painting में और जान डाल दी कि इन्होंने, कांगड़ा आर्टिस्ट ने। ठीक है, आगे देखिए the source of inspiration क्या था इसका? वैष्णवी ट्रेडिशन जो था वो इसका, इसके लिए इंस्पिरेशन थी। सो, अ, किसका यूज़ हुआ इसमें, कैसे जान डाल दी हुई इसने? देखिए, soft colours including cool blues and greens. Yes, soft colours मतलब कि मुलायम कलर जो आँखों को नहीं चुभे, जो आँखों को बहुत अच्छा लगे, है ना। ठीक है, cool blues and greens and a lyrical treatment of themes distinguish Kangra painting, ये इसमें शामिल किए गए। Then remember that ordinary women and man painted as well on pots, walls, floors, clothes, work. देखो बच्चों, अब ऐसा नहीं था कि जो पेंटर्स थे, जो आर्टिस्ट थे, सिर्फ वही कर रहे थे सारे काम। जो कॉमन मैन, वुमेन्स, बच्चे, यहाँ तक कि कौन, बच्चे भी जो है वो पॉट, वॉल्स, फ्लोर्स, क्लोथ्स, इन सब पर जो है वो काम कर रहे थे, अपनी आर्ट दिखा रहे थे। Work of art that have occasionally survived, unlike the miniatures that were carefully preserved in palaces for centuries. Yes, जिनको कहाँ रखा गया? पैलेसेस में रखा गया। ठीक है, तो इस तरीके से पेंटिंग का, मिनिएचर पेंटिंग का कितनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस उस टाइम पे रही, ठीक है, जिसको आगे तक जो है लेकर आए और ताकि हम आज पढ़ रहे हैं उसे, है ना। तो ये तो हो गया कि कौन सी dance form, classical dance form के बारे में हम देख चुके हैं, पेंटिंग के बारे में हम देख चुके हैं, आर्ट के बारे में। आगे भी हम इस चैप्टर में काफ़ी कुछ पढ़ने वाले हैं, इतना आप अच्छे से समझिए, पढ़िए। Thank you so much.